बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। स्टूडेंट्स, आज के लेक्चर में हम विलियम ब्लेक की एक पोएम the lamb पर डिस्कशन करेंगे। स्टूडेंट्स, ये पोएम जो है ये ब्लेक के पोएम्स के वॉल्यूम सॉन्ग्स ऑफ इनोसेंस में शामिल है और ब्लेक की एक और पोएम द टाइगर जो कि सॉन्ग्स ऑफ एक्सपीरियंस में शामिल है, इसी पोएम की जक्स्टापोजिशन में लिखी गई है। So the Lamb is one of the simplest and most important poem among songs of experience, sorry songs of innocence. Students, अगर हम इसके थीम्स की बात करें तो actually the main theme of the poem the Lamb is the wonder of creation. यहाँ पे लैम्ब एक बहुत ही सिग्निफिकेंट सिंबल है। सबसे पहले तो you can say कि lamb is symbol of perfection of God's creation. Blake lamb की इनोसेंस, इसकी वूल, इसकी वॉइस, मतलब इन चीज़ों पे इस तरह से कमेंट करता है, इस तरह कमेंट्री करता है कि जैसे वो शो ये करना चाह रहा हो कि लैम्ब खुदा की तख्लीक की बेहतरीन मिसाल है। इसके अलावा स्टूडेंट्स, लैम्ब जो है वो जीसस क्राइस्ट को सिंबलाइज करता है। और पोइम में जो स्पीकर है ना वो एक बच्चा है, जिसका हमें पोइम में काफ़ी आगे जाके लाइन नंबर सेवनटीन में पता चलता है। तो स्टूडेंट्स, चाइल्ड एक्चुअली इनोसेंस का सिंबल है और ऐसे ही लैम्ब भी इनोसेंस का सिंबल है। मोर ओवर लैम्ब जो है वो सेक्रीफाइस का भी सिंबल है। तो इन दोनों को, चाइल्ड को और लैम्ब को क्राइस्ट से रिलेट करके एक्चुअली क्राइस्ट की इनोसेंस और सेक्रीफाइस को हाईलाइट किया गया है। तो स्टूडेंट्स, इसी तरह से इस पोइम में you can say कि इनोसेंस का, सेक्रीफाइस का जो है वो थीम हमें नज़र आता है। एक इन बच्चे की मासूमियत को और लैम्ब की मासूमियत को जीसस क्राइस्ट के साथ रिलेट किया गया है। Now let's discuss the poem. Students, this poem is like a child song. हम देखते हैं कि एक बच्चा है जो कि एक लैम्ब के साथ, you can say कि ये डायलॉग वो क्वेश्चनिंग की फॉर्म में है। सब शुरू में हमें एक रिटोरिकल क्वेश्चन नज़र आता है। तो कैसे है कि little lamb who made thee, dost thou know who made who made thee. बच्चा पूछता है कि छोटे भेड़ के बच्चे, तुम कि तुम्हें किसने बनाया है, क्या तुम जानते हो कि तुम्हें किसने बनाया है? Gave thee life and bid thee feed by the stream and over over the mead, gave thee clothing of delight, softest clothing woolly bright. ठीक है, gave thee such a tender voice, making all the vales rejoice. आगे अगेन वही चीज़ रिपीट हुई है, little lamb who made thee, dost thou know who made thee.
Dost mean do thou mean you do you know who made who made thee तो यहाँ पे क्या है कि बच्चा जो है वो एक रिटोरिकल क्वेश्चन के साथ पोइट जो है वो ना इसको स्टार्ट कर रहा है। एक्चुअली रिटोरिकल क्वेश्चन क्या होता है? ये एक ऐसा क्वेश्चन होता है जिसका मतलब आंसर हासिल करना नहीं होता है, बल्कि नेक्स्ट अपने पॉइंट को क्लैरिफाई करने के लिए पोइट ऐसा क्वेश्चन जो है ना वो पुट करते हैं पोइट्री में या टेक्स्ट में। हम देखेंगे कि नेक्स्ट स्टैंजा में पोइट इसी क्वेश्चन को खुद रिप्लाई करेगा। अब यहाँ पे क्या है कि एक बच्चा पूछता है कि लिटिल लैम्प तुम्हें ज़िंदगी किसने दी? और ये तुम जो इन स्ट्रीम्स के आसपास मीडोज़ में फिरते हो, यहाँ पे तुम खाना खाते फिरते हो, हु देखिए बिड दी फ़ीड किसने तुम्हें सिखाया है कि ये खाना कैसे खाना है? ठीक है? फिर वो मज़ीद क्वेश्चन करता है कि ये तुम्हारे, तुम्हारा जो इतना खूबसूरत, इतना मुलायम वूल का ड्रेस है, जो तुमने ऊन ऊपर अपने ओढ़ी हुई है, ये किसने दिया है? ये बहुत मुलायम है और बहुत ब्राइट है, किसने तुम्हें इतनी नरमो नाजुक आवाज़ दी है? ठीक है? Gave thee such a tender voice, तुम्हें किसने इतनी नरमो नाजुक आवाज़ दी है? तुम्हारी आवाज़ इतनी प्यारी है कि ये जो है ये आसपास की सारी वेल्स को खुश कर देती है, making all the whales rejoice. और एंड पे फिर जो है ना ये जो पोइम के स्टार्ट वाली लाइंस जो हैं वो अगेन रिपीट की गई हैं एम्फेटिकल पर्पस के लिए। ठीक है, नेक्स्ट अगर हम लोग देखें, नेक्स्ट स्टांजा देखें, little lamb I I will tell thee, little lamb I will tell thee, he is called by thy name, for he calls himself himself a lamb. He is meek and he is mild, he became a little child. I a child and thou a lamb, we are called by his name, little lamb, God bless thee, little lamb, God bless thee. अब नेक्स्ट स्टैंजा ये जो आया है हमारे पास, फर्स्ट स्टैंजा में हमने देखा कि रिटोरिकल क्वेश्चन हमसे स्टार्ट हो रहा है। अगले स्टैंजा में ये बच्चा जो है ना, अब हमें पता चलता है सेवनटीन लाइन पे जाके वो जब कहता है कि आई अ चाइल्ड, ठीक है, मैं एक बच्चा हूँ, तो वो इस तरह से हमें पता चलता है कि बच्चा है जो उससे क्वेश्चन कर रहा है, और ये बच्चा अब इस स्टैंजा में खुद ही अपने सवालों के जवाब दे रहा है कि मैं तुम्हें बताता हूँ, मैं तुम्हें बताऊँगा कि किसने ये तुम्हारे लिए सब कुछ किया है। अब यहाँ पर स्टूडेंट्स वो रिलेट करता है जीसस को लैम्प के साथ। ठीक है, वो कहता है कि जिसने तुम्हें बनाया है ना वो तुम्हारे ही नाम से बुलाया जाता है। ठीक है, he is called by thy name, वो तुम्हारे ही नाम से पुकारा जाता है। And he for he calls himself a lamb, और वो खुद को लैम्ब ही कहता है। लैम्ब एक्चुअली सिंबल है इनोसेंस का और सेक्रीफाइस का। तो इसलिए लैम्प को रिलेट किया गया है जीसस क्राइस्ट के साथ। और आपको पता है कि क्रिश्चियनिटी में जीसस क्राइस्ट को जो है वो गॉड कंसीडर किया जाता है। ठीक है तो इसलिए कहा जा रहा है, वो कहा जा रहा है कि ये जीसस क्राइस्ट हैं जिन्होंने तुम्हें ये बनाया और उसके बाद ये तुम्हें तुम्हारे लिए सब कुछ किया है। ठीक है, और वो फिर जीसस क्राइस्ट की जो क्वालिटीज़ हैं नेक्स्ट वो उसको भी डिस्क्राइब कर रहे हैं कि he is meek and he is mild कि वो बहुत मासूम है और बहुत माइल्ड हैं, यानी कि काइंड हैं। क्रिश्चियनिटी में जीसस को खुदा का बेटा माना जाता है। तो यहाँ पे नेक्स्ट हम देखें I he became a little child तो ज़ाहिर है जब वो पैदा हुए थे तो एक बच्चे थे। तो यहाँ पे भी उनको इसी तरह से जो है वो एक्सप्लेन किया जा रहा है कि वो भी एक बच्चे थे पहले, मैं भी एक बच्चा हूँ और तुम भेड़ के बच्चे हो और हमें जो है वो इस, इसी वजह से हमें जीसस के नाम से ही जाना जाता है। ठीक है स्टूडेंट्स? तो स्टूडेंट्स ये एक बहुत ही सिंपल सी पोएम थी। मेन इसका जो पॉइंट है वो एक्चुअली इनोसेंस ऑफ चाइल्डहुड है। ठीक है, एक बच्चे की मासूमियत को जीसस क्राइस्ट से रिलेट करके ये पोइट शो करना चाह रहा है कि बच्चा कितना मासूम होता है, इनोसेंस कितना, इनोसेंट कितना होता है वो बचपन में। ठीक है, तो this was all about The Lamb by William Blake. Next poem students हम लोग इंशाल्लाह the divine image करेंगे। तो नेक्स्ट लेक्चर तक के लिए अल्लाह हाफिज़।